स्क्वेयर और फिर ये वाई अकेला इसी तरह आएगा, फिर plus x into plus y plus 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 x y square. अब आग, आगे माइनस वाई से आपने मल्टीप्लाई करना है, minus plus minus x square और वाई ये आपने बेटा इधर लिखने हैं माइनस एक्स स्क्वेयर वाई, फिर माइनस माइनस प्लस आप इधर लिख लें, एक्स अकेला है और y into y y square, ये दोनों ए, एक लाइन में आ गई एक जैसी टर्म्स। फिर माइनस वाई इंटू प्लस ये बन जाएगा वाई की पावर वन और वाई की पावर टू, वाई की पावर बन गई थ्री। अब आप लाइन लगा लें, उनको प्लस माइनस कर लें, ये एक्स की पावर थ्री इस तरह ही आ गई, माइनस माइनस इकट्ठे हो जाते हैं, माइनस वन और माइनस वन ये बन जाएगा minus two x square y. इसी तरह प्लस वन और प्लस वन ये बन जाएगा plus two x y square minus y cube. ठीक है, अब आपने बच्चों ये क्वेश्चन की जो ओरिजिनल टर्म है आपने लिखनी है और उन आ, उनका जो आंसर आपने मल्टीप्लाई करके निकाला है वो आपने ब्रैकेट्स में लिखना है। तो पहली और दूसरी को मल्टीप्लाई करने से जो हमारा आंसर है वो हम लिखेंगे ब्रैकेट में थ्री एक्स की power three plus five x square y minus two y raise power three minus आगे थर्ड और फोर्थ को मल्टीप्लाई करने से जो हमारे सामने आंसर है वो हम ब्रैकेट में लिखेंगे x raise power three minus two x square y plus two x y square minus y cube. आगे बच्चों आपने ये ब्रैकेट ख़त्म करनी है, तो जब पहली ब्रैकेट में तो कोई चेंज नहीं आएगा, पहली ब्रैकेट वाली टर्म में कोई चेंज नहीं आएगा। आप जब आप नेक्स्ट ब्रैकेट खोलेंगे तो माइनस की वजह से सबके साइन चेंज होंगे, तो ये बन जाएगा minus x cube minus minus plus two x square y minus two x y square और minus minus plus y cube. अब बच्चों आखिरी स्टेप के तौर पर आपने जो एक जैसी टर्म है आपने उनको प्लस माइनस करना है, तो ये प्लस थ्री एक्स क्यूब और माइनस वन एक्स क्यूब ये प्लस माइनस माइनस होके ये बन जाएगा two x raise power three, फिर plus five x square y और plus two x square y ये प्लस प्लस हो गए ये बन जाएगा सेवन एक्स स्क्वेयर वाई। उसके बाद आप ये देख सकते हैं minus two x y square वो इस, इस टाइप की एक ही वैल्यू है वो इसी तरह आ जाएगी। और एंड में आपने इस तरह लिखना है माइनस टू वाई क्यूब यानी minus two y raise power three plus one y raise power three, तो ये माइनस प्लस माइनस होके ये बन जाएगा माइनस वन वाई क्यूब। बड़ी रकम माइनस किया तो आंसर में माइनस आएगा। तो बेटा आपने इस क्वेश्चन नंबर टू के तीसरे और चौथे पार्ट का आपने होमवर्क करना है, ठीक है।